एक बोल्ड और आत्मनिर्भर लड़की। रवि, प्रीति का भाई जो पारंपरिक सोच का है। नीरा, प्रीति की सहेली जो उसकी सोच से प्रभावित है। सर अजय, प्रीति का प्रेमी जो उसे उसके हर निर्णय में समर्थन देता है। माई, प्रीति और रवि की माँ जो अपने बच्चों की खुशियों में अपनी खुशी देखती है। घर का माहौल माहौल तनावपूर्ण है। प्रीति और रवि के बीच बहस चल रही है। तुम अपनी हद में रहो प्रीति, ये शहर तुम्हें बिगाड़ रहा है। जिस तरह से तुम रह रही हो, क्या लोगों को नहीं दिखता? तुम्हारी आज़ादी का ये मतलब नहीं है कि तुम हमारे परिवार का नाम बदनाम करो। शांत और संयमी। रवि, तुम मेरी जिंदगी को अपने नजरिए से देख रहे हो। मैं जो कर रही हूँ वो मेरा जीवन है और मुझे खुद पर गर्व है कि मैं अपनी शर्तों पर जी रही हूँ। तुम्हें शर्म नहीं आती हर रोज नए लड़कों के साथ घूमते हुए? लोग क्या कहेंगे? मुझे लोगों की परवाह नहीं है। मैं अपने फैसले खुद लेती हूँ और मुझे किसी को सफाई देने की ज़रूरत नहीं है। ये मेरी जिंदगी है और मैं इसे जैसे चाहूँ वैसे जीऊंगी। सीन टू। माँ से प्रीति के कमरे में आती है। बेटा, रवि जो कह रहा है उसका भी कुछ मतलब है। लोग क्या सोचेंगे ये भी देखना पड़ता है। माँ, मुझे समझो, मैं किसी को दुखी नहीं करना चाहती, लेकिन मेरा अपना भी एक सपना है, अपना भी एक जीवन है, और अगर मैंने खुद को दबा दिया तो मैं कभी खुश नहीं रहूंगी। बेटा, मैं तुम्हारे साथ हूँ। बस ध्यान रखना कि तुम्हारी खुशियों के लिए किसी और का दिल न दुखे। माँ, यही तो मैं चाहती हूँ। आप मेरे साथ हैं, यही मेरे लिए सबसे बड़ा सहारा है। प्रीति, तुम जैसी हो मैं वैसे ही तुम्हें पसंद करता हूँ। मुझे तुम्हारे साथ होने पर गर्व है। शुक्रिया अजय, तुमने मुझे हमेशा सपोर्ट किया है। तुम्हारी वजह से मैं खुद पर और भी विश्वास कर पाती हूँ। तुम जैसे चाहो वैसे जियो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। सीन रवि की सोच में बदलाव। रवि अपने दोस्तों के साथ बैठा है, वे सभी प्रीति के बारे में बातें कर रहे हैं। दोस्त, तुम्हारी बहन तो बड़ी बेशर्म निकली। हाँ, लेकिन उसने कभी किसी को धोखा नहीं दिया। वो जैसी है वैसी ही सबके सामने है। शायद वो सही है। अरे, ये क्या कह रहे हो? शायद मुझे ही उसे समझने में देर हो गई। सीन फाइव। समझौता और स्वीकार्यता। रवि प्रीति के पास आता है और उसे गले लगाता है।
मुझे माफ कर दो प्रीति, मैंने तुम्हें समझने में गलती की। तुम जैसी हो, मुझे तुम पर गर्व है। भैया, तुम्हारा साथ ही मेरे लिए सबसे बड़ी ताकत है।
प्रीति अपने ऑफिस में है और उसे अचानक से कॉल आता है। वह फोन उठाती है। हेलो, प्रीति बोल रही हूँ। मिस प्रीति, मैं आपकी माँ का पड़ोसी बोल रहा हूँ। आपके घर के सामने कुछ लोग इकट्ठा हुए हैं। वो आपके बारे में बुरी बातें कह रहे हैं। आप जल्दी आकर संभालिए। क्या? मैं तुरंत आती हूँ। प्रीति फौरन घर की ओर भागती है। घर पहुंचने पर वह देखती है कि कुछ लोग घर के सामने खड़े हैं और उसकी माँ को ताने दे रहे हैं। आपकी बेटी ने पूरे मोहल्ले का नाम खराब कर दिया है। वो हर वक्त लड़कों के साथ घूमती रहती है। आपको कुछ शर्म नहीं है? ये क्या नया जमाना आ गया है? बेटियां बाप का नाम डुबो रही हैं और माँ बाप कुछ बोल भी नहीं रहे। मेरी बेटी जैसी भी है, वो मेरी ही है। मैं उसे समझाऊंगी, लेकिन आप लोग उसके बारे में ऐसी बातें मत कहिए। रुकिए, मेरी माँ को इस मामले में घसीटने का कोई हक नहीं है आपको। ये मेरा जीवन है और मैं इसके हर फैसले की जिम्मेदारी खुद लेती हूँ। अगर आप सभी को मेरी जिंदगी में इतनी ही दिलचस्पी है तो आइए मेरे साथ बात कीजिए। मेरी माँ को क्यों परेशान कर रहे हैं? लोग चुप हो जाते हैं। प्रीति की हिम्मत देखकर उन्हें जवाब देने का कोई उपाय नहीं सूझता। हूँ, वो मेरे जीवन का हिस्सा है। आप लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, उससे मेरी जिंदगी पर कोई फर्क नहीं पड़ता। लोग धीरे धीरे वहां से हटने लगते हैं और प्रीति अपनी माँ के पास आती है। मारीति की ओर देखते हुए, तुम्हारी हिम्मत देखकर मुझे गर्व हो रहा है बेटा। तुमने आज सच्चाई का सामना किया है। माँ, ये सिर्फ मेरी जिंदगी का हिस्सा है। मुझे हर कदम पर लड़ना पड़ेगा, लेकिन अगर आप मेरे साथ हैं तो मैं हर लड़ाई जीत सकती हूँ। रवि इस पूरी घटना को दूर से देख रहा होता है। वह प्रीति के पास आता है। उसका चेहरा भावुक होता है। प्रीति की ओर देखकर, मुझे एहसास हुआ कि मैं कितना गलत था। तुम्हारी हिम्मत और सच्चाई के आगे ये समाज झुकने के लिए मजबूर है। मैं तुम्हारे हर फैसले में तुम्हारे साथ हूँ।
भैया, आपके ये शब्द ही मेरे लिए सबसे बड़ी ताकत। प्रीति का हाथ पकड़ते हुए,
अब चाहे जो हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। हमें मिलकर इस समाज की रूढ़ियों को तोड़ना होगा ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियां अपनी जिंदगी अपने तरीके से जी सकें।
सीन एट कुछ महीने बीत जाते हैं। प्रीति अपने सपनों को पूरा करने के लिए दिन रात मेहनत करती है। उसे उसकी मेहनत का फल मिलता है। उसकी कंपनी उसे प्रमोशन देती है और वह अपने परिवार के साथ इस खुशी को बांटने के लिए एक पार्टी का आयोजन करती है। अजय, प्रीति, तुम्हारी मेहनत रंग लाई। अब तुम्हें रोकना किसी के बस की बात नहीं है। हाँ अजय, ये सब मैंने अपनी शर्तों पर पाया है और इसमें आप सबका साथ मेरे लिए सबसे बड़ी बात है। प्रीति, तुमने साबित कर दिया कि एक लड़की अपनी मेहनत और आत्मविश्वास से कुछ भी हासिल कर सकती है।
हाँ।
और आज से कोई तुम्हें बेशर्म नहीं कहेगा। अब सबको पता चलेगा कि तुमने जो किया वो सही था। सीन नाइश। पार्टी खत्म होने के बाद प्रीति अपने परिवार के साथ बैठी होती है। वह एक गहरी सांस लेकर कहती है, आज मुझे ये समझ में आया कि समाज को बदलने के लिए हमें खुद बदलना होगा। हमें खुद को साबित करना होगा कि हमारे फैसले सही हैं और हमें किसी की सोच के अनुसार खुद को डालने की ज़रूरत नहीं है। हाँ बेटा, समाज की सोच बदलने के लिए पहले हमें अपनी सोच बदलनी होगी और तुमने ये कर दिखाया है। अब हमें अपनी लड़ाई नहीं, अपनी जीत की तैयारी करनी चाहिए और ये जीत तब और भी खास होगी जब हम सब साथ होंगे। सभी एक साथ हंसते हैं और नाटक का अंत होता है।